bahujan samaj party ने निष्कासित कर दिया है, अनुशासनहीनता पे किया है और क्या बोलते हैं, पार्टी विरोधी गतिविधि पे किया है, तो वर्डिक्ट एक आ चुका है और अगर मैंने उस पर कोई रिव्यू नहीं फाइल किया है, अपील नहीं फाइल किया, तो इसका मतलब मुझे, मुझे निर्णय स्वीकार। और मैंने कहा है कि मैं माननीय बहन जी को मैं धन्यवाद देता हूं, मैं उनका आभार प्रकट करता हूं, उन्होंने bahujan samaj party ने मुझे मुक्त किया है और मुझे एक नई दिशा की ओर उनका नई दिशा की ओर मुझे काम करने का अवसर मिल रहा है, तो मैंने उनको आभार प्रकट किया है, इसलिए अब वापस ही का कोई
Uttar Pradesh में bahujan samaj party ने अपने पुराने विश्वसनीय चेहरे को इस वजह से निकाल दिया कि उनको यह आभास हुआ कि वो पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल हैं। Nakul Dubey जो तकरीबन 20 सालों से मौजूद रहे पार्टी में, नेता रहे, मंत्री रहे और एक ब्राह्मण चेहरा रहे पार्टी के लिए। चुनाव के बाद रिजल्ट काफी अपोजिट आए हैं, bahujan samaj party की एक सीट मिली, हालांकि उसी की दौर माना जा रहा है कि लगातार जो पुराने ऐसे नेता हैं उनको निकाला जा रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं इस समय Nakul Dubey जी। सर, आपको सूचना मिली कि निकाल दिया गया, आप तो बहुत पुराने चेहरे रहे हैं bahujan samaj party के, आखिर क्या वजह रही जो बहन जी ने आपको निष्कासित?
जैसा मैंने बार बार कहा है कि इस सवाल का जवाब माननीय बहन जी दे सकती कि आखिर उन्होंने मुझे पार्टी से क्यों निकाला, लेकिन वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं bahujan samaj party के, तो उन्होंने निर्णय लिया है तो कुछ सोच समझ के लिया होगा। मुझे संज्ञान में सत्रह तारीख को सुबह ये जानकारी में आया, जब हमारे भाई लोगों ने हमको फोन करके बताया कि भैया वो ट्वीट चल रहा है, तो वो ट्वीट मैंने मुझे मेरे नंबर कई भाइयों ने मुझे फॉरवर्ड किया था, वो देख के मुझे जानकारी मिली कि मुझे bahujan samaj party से निष्कासित कर दिया गया।
तो आप तो बहुत 20 सालों से रहे हैं, नेता रहे, मंत्री, BSP के लिए हमेशा खड़े रहे हैं, और ऐसी स्थिति में अब क्या है, आपको क्या लग रहा है, क्या वजह रही होगी आपको निकालने की?
अब वजह तो मैंने कहा ना कि अब हम लोग अब पार्टी विरोधी बात अभी इसलिए नहीं कोई मतलब रखती है कि अभी तो चुनाव संपन्न हुए हैं और पांच मार्च को जब आखिरी दिन था चुनाव प्रचार का, तो हम लोग जौनपुर के एक विधानसभा में हम लोग उस दिन पदयात्रा कर रहे थे और हम लोग चार साढ़े चार बजे तक वहां पर थे।
पार्टी विरोधी नीतियों की बात कर रहे हैं।
जब चुनाव प्रचार का समय समाप्त हुआ उसके बाद हम लोग लखनऊ आ गए और उसके बाद से फिर सात तारीख को वोटिंग हुई, फिर उसके बाद से सब लोग अपने अपने काम में व्यस्त हो गए थे। पच्चीस तारीख को परिणाम हो आ गया और हर आदमी उसको परिणाम को देख करके बहुत ही दुखी और चिंतित हुआ। तो पार्टी विरोधी गतिविधियों में अभी आने या लिप्त होने का कोई सवाल ही नहीं है, क्योंकि कोई यहाँ पर कोई इलेक्शन तो अभी है नहीं, लेकिन माननीय बहन जी को लगा होगा, उनको सूचना दी गई होगी, तो उसी सूचना उन्होंने
ये भी कहा जा रहा है कि आप अपने एक संगठन की मीटिंग कर रहे थे और उसकी जानकारी पार्टी ऑफिस को नहीं थी, तो किस तरीके की वो मीटिंग थी और क्या जानकारी नहीं थी?
कि मीटिंग हमने चूंकि अब समाज हमारा है और समाज के साथ हम बहुत दिन से उठते बैठते जा रहे हैं और इस तरह के गेट टुगेदर हम लोग हमेशा करते चले आए हैं। तो ये हुआ कि एक बार हम लोग बैठ करके इस पर भी चिंतन चिंतन किया जाए कि यार क्यों, क्या मतलब, क्या मिस्टेक हुई, कहाँ हम लोग कमजोर पड़ रहे हैं, क्यों हम लोग। तो अब किसी ने जाके कुछ कहने बताया होगा कि ऐसा है वैसा है ऐसा, उस पर बहन जी ने अपना उन्होंने
आपको लगता है कि जो ब्राह्मण चेहरा आप चुकी रहे हैं, तो ब्राह्मणों ने जिस तरह के विधानसभा चुनाव में जो आउटपुट नहीं दे पाई BSP को, उसकी कहीं वजह हो सकती है कि आपके ऊपर गाज गिरी है इस बात की?
हो सकता है, मतलब अब चूंकि सीट नहीं आई है तो ये भी एक कारण हो सकता है, लेकिन मुझे, मैं इसको कारण नहीं मानता हूं, क्योंकि अगर कुछ सीटें आई होती और तब ये बात होती तो हाँ, तब, लेकिन चूंकि अब एक भी सीट नहीं आई है तो पूरे प्रदेश में पूरा सफाया हुआ है, तो मुझे ये कारण नहीं प्रतीत हो रहा, और कोई कारण होगा भगवान जाने।
bahujan samaj party के बहुत नेता थे जो पुराने जुड़े रहे थे बहन जी के साथ में, शुरुआती से लेकर मिशन से आज तक, उसमें बहुत से नेता हैं, उसमें आपका भी नाम है और आज आप भी bahujan samaj party का साथ एक तरीके से छोड़ते जा रहे हैं, बहन जी ने जिस तरीके से कहा है, आपको नहीं लगता कि bahujan samaj party पूरी तरीके से अब खाली होती जा रही है, ना ही कोई उसका नेतृत्व रह गया है, ना ही उसमें लीडर रह गए हैं, और आपके जाने के बाद तो एक बड़ा फेस माना जा रहा था ब्राह्मण चेहरा, वो भी चला गया।
bahujan samaj party में एक वैक्यूम तो आ गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब चूंकि ये माननीय बहन जी से जुड़ा हुआ प्रश्न है, bahujan samaj party से जुड़ा हुआ प्रश्न है, तो इस पर हम मुझे कोई मुझे कोई प्रतिक्रिया देना मेरे मेरे हिसाब से न्यायोचित नहीं है। अब उनका मामला है।
क्या आप पार्टी में वापस जाएंगे दोबारा?
bahujan samaj party ने निष्कासित कर दिया है, अनुशासनहीनता पे किया है और क्या बोलते हैं, पार्टी विरोधी गतिविधि पे किया है, तो वर्डिक्ट एक आ चुका है और अगर मैंने उस पर कोई रिव्यू नहीं फाइल किया है, अपील नहीं फाइल किया, तो इसका मतलब मुझे मुझे निर्णय स्वीकार। और मैंने कहा है कि मैं माननीय बहन जी को मैं धन्यवाद देता हूं, मैं उनका आभार प्रकट करता हूं, उन्होंने bahujan samaj party ने मुझे मुक्त किया है और मुझे एक नई दिशा की ओर उनका नई दिशा की ओर मुझे काम करने का अवसर मिल रहा है, तो मैंने उनको आभार प्रकट किया है, इसलिए अब वापसी का कोई
क्या कुछ नए राजनीतिक दल की तरफ जाएंगे या नया संगठन बनाएंगे, क्योंकि आप पुराना राजनीतिक चेहरा रहे?
देखिए, जो हमारे जो मित्रगण हैं भारी संख्या में, और इधर पंद्रह बीस सालों में काफी लोग जो 2005 में, 4 में, 6 में, 7 में थे, वो भी वो लोग एज इंटैक्ट वो लोग हैं, तो वो सब लोग बैठ करके कल उन्होंने मीटिंग किया है, फिर उन्होंने मीटिंग रखा है एक दो दिन में, तो मीटिंग करके जो सब लोग सर्वसम्मत से निर्णय लेंगे वो निर्णय मेरे पर बाध्यकारी होगा, उस निर्णय के माध्यम में कार्य करूंगा।
आखिरी सवाल है आपसे कि bahujan samaj party, आपको लगता है कि अब आने वाले विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा चुनाव में कितना मजबूत अपना स्तंभ मान सकती है, क्योंकि हम देख रहे हैं लगातार उनके वो नेता छोड़कर पार्टी जा चुके हैं, अब संगठन भी कमजोर हो गया है, बहन जी भी कमजोर हो रही हैं। आपको लगता है कि क्योंकि आप तो अंदर रहे हैं, तकरीबन 20 साल रहे हैं उस पार्टी में, पार्टी का स्टेटस अब क्या है, आगे क्या है उसका भविष्य? क्योंकि हमेशा आरोप ये भी लगता रहा है कि बीजेपी के साथ खड़े होने पे अब पार्टी जो है बिल्कुल टूट गई है।
देखिए, ये तो कहना कतई उचित नहीं होगा, क्योंकि मुझे याद है कि 23 जुलाई सन 2021 को हम लोगों ने पहला कार्यक्रम किया था, अयोध्या से शुरू किया था, और जिस तरह से भीड़ उमड़ना शुरू हुई कि हम लोग को देखा देखी फिर वो आ, क्या बोलते हैं समाजवादी पार्टी वाले ने भी, भारतीय जनता पार्टी वालों ने, सबने प्रबुद्ध सम्मेलन शुरू कर दिया, लेकिन किसी का सम्मेलन 5, 7, 10 से ज़्यादा नहीं बढ़ पाया। लेकिन हम लोगों ने संपूर्ण Uttar Pradesh में उस प्रबुद्ध सम्मेलन को एक ही बार नहीं किया, दोहराया भी, और सब लोगों को एकत्रित करके हम लोगों ने BSP को बहुत मजबूत करने का आ, काम किया और हम लोग सफल भी रहे। ये दूसरी बात है कि हम लोग सीटें नहीं जीत पाए, bahujan samaj party के नंबर नहीं आ पाए, लेकिन हम लोगों ने जो जिस ताकत से कार्य किया था और आप लोगों ने भी उस तरह से कवरेज करके दिखाया था पूरे Uttar Pradesh में, तो मुझे नहीं लगता है कि हम लोग कहीं कमजोर हुए।
आने वाले समय में विधानसभा चुनाव, लोकसभा में
अब, अब तो जनता जनार्दन है, वो जो तय करेगी अपना वही होगा। अब जो तय करेगा।
तो Nakul Dubey थे, साफ तौर से मानना है कि अब BSP को छोड़ चुके हैं और कहीं ना कहीं अपने लोगों के साथ लगातार जुड़े हुए हैं। ऐसे में वजह अभी तक साफ नहीं हो पाई है कि क्या वजह रही जिसकी वजह से BSP की चीफ ने उन्हें निष्कासित किया है। ऐसे में सवाल बहुत हैं और लेकिन ये माना जा रहा है कि जो ब्राह्मण चेहरा एक है वो अब BSP से अलग हो गया है। लखनऊ से अपने सहयोगी गौरव के साथ आशीष श्रीवास्तव, UP Tak.